श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के तीसरे और आखिरी मैच में सूर्यकुमार यादव ने शानदार शतक लगाया। एक साल के अंदर उन्होंने तीसरी बार भारत के लिए टी ट्वेंटी क्रिकेट में शतक लगाया और कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में यह सूर्या का तीसरा शतक था। इस पारी के साथ ही उन्होंने भारत के लोकेश राहुल और पाकिस्तान के बाबर आजम सहित कई बल्लेबाजों को पीछे छोड़ दिया है। ये दोनों बल्लेबाज अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में दो शतक लगा चुके हैं। वहीं सूर्यकुमार यादव तीन बार यह कारनामा कर चुके हैं। अब टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में शतक लगाने के मामले में सूर्यकुमार से आगे सिर्फ भारतीय कप्तान रोहित शर्मा हैं। रोहित ने भारत के लिए टी ट्वेंटी में चार शतक लगाए हैं और अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज हैं। उससे पहले सूर्यकुमार यादव ने भारत के लिए टी ट्वेंटी में पहला शतक जुलाई 2022 में इंग्लैंड के खिलाफ लगाया था। उन्होंने 55 गेंद में 117 रन की पारी खेली थी। इसके बाद नवंबर 2022 में उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ इक्यावन गेंद में नाबाद 111 रन बनाए। अब उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ इक्यावन गेंद में नाबाद 112 रन की पारी खेली। इस मैच में सूर्यकुमार यादव ने 45 गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा कर लिया था। यह टी ट्वेंटी में भारत के लिए दूसरा सबसे तेज शतक है। भारत के लिए सबसे तेज टी ट्वेंटी शतक रोहित शर्मा ने 2017 में श्रीलंका के खिलाफ लगाया था। उन्होंने 35 गेंद में अपना शतक पूरा कर लिया था। अगर आप सूर्यकुमार यादव को बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखकर जाइएगा। तो आगे की बात करते हैं। तो।